और भाभी दुनिया में तेरो मच रहा, जिससे हमने दिल लगाया दिल्ली चली गई और उसे ढूँढने निकले तो इटली चली गई।
उनके कहने पे मानी गई, लेकिन किसी पे भी आज तक काम नहीं, कोई सपोर्ट नहीं मिलेगा। ये एक संदेश है अब जो चुनाव।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Ek sandesh पर। आज श्री बाबूजी कल्याण सिंह जी की जयंती है और जयंती के दिन आज हम ऐसे शख्स से मिलने जा रहे हैं जिन्होंने डिबाई में सर्वप्रथम लोधी अवंती बाई की शोभा यात्रा निकाली थी, लेकिन आज उन्हें डिबाई में कोई पहचानता भी नहीं है। तो आइए मिलाते हैं आपको ऐसे शख्स से। तो सर, सबसे पहले तो आपका हमारे चैनल पर स्वागत है।
Thank you Gaurav ji, thank you Gaurav ji, और आपके चैनल के लिए भी जो आप हमसे मिले। सर्वप्रथम मैं बाबूजी के जन्मदिन पे आपको दो पंक्तियाँ सुनाता हूँ कि जो लोग मिलते रहते हैं वो दिल में समा जाते हैं, और बाबूजी कल्याण सिंह मिलकर हमसे चले गए वो बहुत याद आते हैं।
अच्छा सर, आपने अ, सबसे पहले जो डिबाई में रैली निकाली थी, एक शोभा यात्रा निकाली थी महारानी अवंती बाई के जन्मदिन के दिन, तो उस समय आपको क्या सूझा कि आपको ये करना चाहिए था?
ऐसा था गौरव जी, हम और हमारी पत्नी हम क्लिनिक करते थे, Sunita clinic, doctor Sunita clinic के नाम से हमारा क्लिनिक था। तो हम इसी प्रकार से यहाँ पर डिबाई में समाज जो काफ़ी मात्रा में होने के बावजूद भी वाल्मीकि जयंती, अंबेडकर जयंती और परशुराम जयंती, मतलब सभी समाज की जयंतियाँ निकलती थी।
हमारी देखते थे।
एक हम अस्सी पचासी हज़ार लोग एल आर लोधे राजपूत होने के बावजूद भी एक हमारी वीरांगना अवंती बाई की बाबूजी ने मूर्ति की स्थापना भीमपुर दोराहे पर की थी, लेकिन उनके जन्मदिन पर कोई भी माला अर्पण करने के लिए भी तैयार नहीं था। तब हमारे दिल में ऐसा ख्याल आया कि हम क्यों नहीं ऐसा करें। तब हमने ये कदम आगे बढ़ाया। तब लोगों का हमने थोड़ा सा सहयोग लिया, लोगों ने हमें सहयोग भी दिया, लेकिन उसके बावजूद भी आज वो एक विशाल रूप धारण कर चुकी है। इसी प्रकार से हमने मन में ऐसे ख्याल आता, समाज होने के बावजूद भी हमारी वीरांगना की वहाँ मूर्ति लगी हुई है, तब भी उस पर एक जन्मदिन पर माला अर्पण भी नहीं किया जाता, ना कि ऐसी कोई शोभा यात्रा निकाली जाती। तब हमारे दिल में ऐसा ख्याल आया था, तब हमने ऐसा कार्य किया था।
अच्छा, कब से कब तक आपने इस रैली का शुभारंभ किया था?
सर्वप्रथम हमने एक सौ उनहत्तरवीं जयंती निकलवाई थी डिबाई के अंदर, और उसी दिन से ये विशाल रूप धारण करती चली गई। और फिर सारे सभी क्षेत्रों में जहाँ हमारी समाज के लोग रहते हैं वहाँ पर सभी क्षेत्रों में लगभग ऐसा होने लगा है। स्याना है, बुलंदशहर है, अतरौली है, कासगंज है, एटा है, काफ़ी दूर दूर तक फिर हमारी समाज में ये जागृति पैदा हो गई यहाँ डिबाई से शुरू होने के बावजूद। और अच्छी बात है कि हम लोग इस तरीके से करते हैं जन्मदिन पर। इसी तरीक़ा से बाबूजी कल्याण सिंह जी का भी जन्मदिन की शोभा यात्रा मना रहे हैं लोग और मनाते रहेंगे।
बाबूजी कल्याण सिंह हमारे एक ऐसे महापुरुष और महान मुख्यमंत्री रह चुके हैं जिन्होंने हमारी याददाश्तें और हम लोगों को चेताया है।
तो सर आज बाबूजी की जयंती है, आ, तो आपकी कोई यादें बाबूजी से जुड़ी हुई हों?
ऐसा है गौरव जी, बाबूजी कल्याण सिंह आज से करीब करीब मैं समझता हूँ करीब 25-30 साल पहले हमारे गांव में एक शादी में आए हुए थे। मुख्यमंत्री बनने से पहले उस समय चुनाव हो चुका था, एक शादी में आए हुए थे तो हम उन उस समय हम पानी परस रहे थे। बाबूजी कल्याण सिंह जी नीचे बैठकर दावत खा रहे थे। हमने कुल्हड़ों में पानी जब परसा और तो बाबूजी से पूछी, बाबूजी इस बार आप मुख्यमंत्री बन जाएंगे? तब उन्होंने बताया कि हाँ देखिए क्या होता है, समय बताएगा। ऐसा हुआ था उस समय।
अच्छा सर, सबके अपने जीवन काल की कहानी होती है, तो आप कुछ अपने जीवन की कोई बात, कोई भी वाक्य हमसे शेयर करना चाहेंगे?
देखिए गौरव जी, स्टूडेंट लाइफ एक ऐसी लाइफ होती है जिस समय हम डिग्री कॉलेज डिबाई में पढ़ते थे, उस समय लोग थोड़ी सी हमें शायरी वगैरह लिखने की भी शौक थी। अरे भाभी दुनिया में तेरो मच रहो हल्ला, और भाभी दुनिया में मच रहो हल्ला, अरे देख तेरे क्वारी कई है गयो लल्ला, याही से न आयो तेरो बालमा। भाभी दुनिया में मच रहो हल्ला, तेरे क्वारी कई है गयो लल्ला, याही से न आयो तेरो बालमा। तो इस प्रकार से रसिया वगैरह के हम बड़े शौकीन रहे हैं। रात्रि में हम जाते थे रसिया वगैरह देखने के लिए, और एक जगह रसिया हो रहे थे तो उसका एक टेक मुझे याद आ रही है, आप देखेंगे, आप इसे पकड़िए ज़रा, मैं आपको सुनाता हूँ।
हाँ, सुनाइए।
एक डिबाई के एक हुंकारा थे, हुंकारा पहलवान मशहूर, दानपुर में रसिया हो रहे थे। तो एक हमारे पड़ोस के ही डिबाई के पास के एक रजिया रसिया सुना रहे थे, और रसिए का वो था, अरे सुन ले, अरे सुन ले मैया मैया के कैया, अरे तूने जुल्म भारी की नौ बन भेज राम को, तूने मेरा फार कलेजा दीनो। अरे सुन ले, अरे सुन ले मैया के कैया, तूने जुल्म भारी की नौ बन भेज राम को, तूने मेरा फार कलेजा दीनो। तो इस प्रकार से हम ऐसी चीज़ों के बड़े शौकीन से रहे हैं। और कभी आपके चैनल के लिए हम कभी और कभी कोई हमारे यादगार आएगी कविता की तो हम आपको सुनाते रहेंगे।
तो धन्यवाद सर, आप हमारे चैनल पर आए। तो साथियों, इसी प्रकार से नए नए व्यक्तियों का नया नया एक्सपीरियंस हम लेते रहेंगे और आप भी हमारे चैनल पर बने रहिए। हमारा चैनल Ek sandesh, संदेश आपका, आवाज़ हमारी।